सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप लोग? कल मैंने आपको Hindi रीडर पढ़ाई थी, आज मैं आपको Hindi व्याकरण का पाठ दो पढ़ाऊंगी। Hindi व्याकरण का कौन सा पाठ? पाठ दो। लास्ट वीडियोज में मैंने आपको आ, Hindi व्याकरण का पाठ एक भाषा और व्याकरण के बारे में आपको बताया था कि भाषा किसे कहते हैं और उसके कितने प्रकार होते हैं और व्याकरण की परिभाषा क्या होती है। आज मैं आपको वर्ड, वर्ड मीन्स होता है लेटर, इंग्लिश में लेटर कहते हैं, Hindi में वर्ड कहते हैं और अक्षर भी कहते हैं। हम लोग अक्षर के नाम से जानते हैं ना, अक्षर किसे कहते हैं? ओलम होती है ना, आ, क, ख, ग, ये सब क्या है? अक्षर हैं। जब हम कुछ भी बोलते हैं, कुछ भी बोलते हैं ना, तो हमारे मुंह से कुछ ध्वनियाँ निकलती है। जैसे हमने कहा का, तो एक ध्वनि निकली ना। जैसे हमने कहा खा, तो एक ध्वनि निकली। जैसे दरवाज़ा, दरवाज़ा बोला तो एक ध्वनि निकली है ना। जहाज, कम, केसरी, दरवाज़ा, जहाज और केसरी शब्द कई ध्वनियों से मिलकर बने हैं, एक ध्वनि तो नहीं निकली है। जैसे दरवाज़ा बोला द, एक ध्वनि, र, वा, जा, कई ध्वनियां निकली हैं ना। दरवाज़ा, अब दरवाज़ा में देखिए कौन कौन सी ध्वनियां थी। द प्लस अ, दा के साथ किस किसकी ध्वनि निकल रही थी? अ, ठीक। र, रा के साथ आ की ध्वनि निकल रही थी। वा, वा के साथ बड़े आ की ध्वनि निकल रही थी। जा, जा के साथ बड़े आ की ध्वनि निकल रही थी। इसी प्रकार जहाज में, इसी प्रकार केसरी में, जहाज में भी जा के बाद आ, फिर हा की, फिर बड़ा आ की, फिर जा की, फिर आ की। ऐसी केसरी में तो जो ध्वनियाँ निकली है ना, दरवाज़ा, जहाज, केसरी, इन ध्वनियों को वर्ण या अक्षर कहते हैं। इन ध्वनियों को क्या कहते हैं? वर्ण या अक्षर। जब हम मुंह से निकली हुई ध्वनियों को लिखते हैं तो ये वर्ण कहलाती है। जब ये हम अपने मुंह से जो ध्वनियाँ निकालते हैं और उनको जब हम लिखते हैं तो ये क्या कहलाती हैं? वर्ण। वर्ण या अक्षर भाषा की सबसे छोटी ध्वनि होती है जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते हैं। वर्ण या अक्षर भाषा के वह सबसे छोटी मतलब ध्वनि होती है जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते। का को क्या विभाजित किया जा सकता है? नहीं ना। खा को विभाजित किया जा सकता है? नहीं ना। किसी शब्द को तो हम विभाजित कर सकते हैं, लेकिन किसी वर्ण को हम विभाजित नहीं कर सकते हैं। वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके और टुकड़े ना हो सके वर्ण कहलाती है।
वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके और टुकड़े ना हो सके, उसे क्या कहते हैं? वर्ण। वर्णों के प्रकार। वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? वर्ण दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो। स्वर और व्यंजन। कितने प्रकार के होते हैं वर्ण? स्वर और व्यंजन। स्वर किसे कहते हैं? इंग्लिश में तो वॉवल्स बोलते हैं ना, Hindi में बोलते हैं स्वर। जो वर्ण किसी दूसरे वर्ण की सहायता के बिना बोले अथवा लिखे जाते हैं उन्हें स्वर कहते हैं। जिन वर्णों को हम किसी दूसरे वर्णों की ध्वनि से कि बिना सहायता से बोलते हैं, जैसे अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, आ, मतलब बिना ध्वनि से बोल रहे हैं ना, तो उन्हें हम कहेंगे वर्ण। ओ औ तक। कहाँ तक होते हैं स्वर? ओ औ तक होते हैं। तो स्वर की संख्या, Hindi में स्वरों की संख्या ग्यारह होती है। Hindi में स्वरों की संख्या कितनी होती है? ग्यारह। Hindi में स्वरों की संख्या ग्यारह होती है। निम्नलिखित वर्ण स्वर कहलाते हैं, जैसे अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋषि, ए, ऐ, ओ, औ। ये क्या है? स्वर हैं। आज मैं आपको इतना ही पढ़ाऊंगी। आप इस पाठ को अच्छे से पढ़ेंगे, इस परिभाषा को याद करने करेंगे कि वर्णों के वर्ण की परिभाषा क्या होती है। वह छोटे से छोटे ध्वनि जिसके टुकड़े ना हो सके उसे वर्ण कहलाती है वो। ठीक है बच्चों, आप इस पाठ को अच्छे से पढ़ना। कल मैं आपको वर्णों के प्रकार व्यंजन बताऊंगी। ओके बच्चों, धन्यवाद।